मुंबई में एन्सिपी के नेता और सल्मान खान के बेहत करीवी बाबा सिद्धिकी की गोली मारकर हत्या कर दी गई इस घटना के बाद पूरे मुंबई में कोहरा मच गया बाबा सिद्धिकी की हत्या के जिम्यदारी लौरेंस बिश्णुई ग्रूप ने ली है लौरेंस बिश्णुई की तरह भारत में और भी कई गैंग सक्रिये हैं इस रिपोर्ट में हम आपको भारत के उन पाँच टॉप गैंग्स्टर के बारे में बताने जा रहे हैं जो ने एन आईए, सी बी आई और दूसरी एजंसियोंने Most Wanted घोशित किया है जो वास्तों में बेहद खूंखार अपराधी हैं इस लिस्ट में सबसे पहला नाम लौरेंस बिश्णुई का आता है लौरेंस बिश्णुई इस वक भारत का टॉप गैंग्स्टर है बिश्णुई का करीबी है सतिंदर जीत सिंग और गोल्डी बराड का नाम तब चर्चा में आया जब पंजाबी म्यूजिक इंडस्टरी के टॉप सिंगर सिध्धु मूसे वाला की हत्या हुई इसका मास्टर माइंड गोल्डी बराड ही था जो फिलहाल करनाडा में छिपा है गोल्डी बराड को लेकर इंटर पोल ने रेड कॉर्णर नोटिस भी जारी किया है खुंखार गैंग्स्टर्स के लिस्ट में तीसरे नमबर पर नाम आता है अर्श दल्ला का अर्श दल्ला के नाम पर पांच लाग काई नाम है अर्श दल्ला खालिस्तान टाइगर फोर्स यानि के टी अफ का संस्थापक सदस्य है वो खालिस्तानी आतंकी हरदीब सेंग गुर्जर से जुड़ा था अर्श दल्ला के गैंग में 700 से ज्यादा शूटर है अर्श दल्ला फिल्हाल केनाडा में ही है खुंकार गैंग्स्टर्स के लिस्ट में चौथे नंबर पर लॉरेंस गैंग का दुश्मन है जो कि एक खतरना गैंग्स्टर है नाम लकी पटियाल जो कि बंबीहा ग्रूप का सर्ताज है लॉरेंस बिश्णोई ग्रूप का सबसे बड़ा दुश्मन बंबीहा ग्रूप है जिसकी शुरुवात दविंदर बंबीहा ने की थी बंबीहा को पुलिस ने अंकाउंटर में मारा था इसके बाद लकी पटियाल बंबीहा ग्रूप की कमांड सम्हाल रहा है वो इस वक्त अर्मीनिया में मौजूद है वो भी भारत से बाहर है उस पर पांच चलाक रुपए का इनाम है खतरनाग गैंक्सर्स के लिस्ट में पांच वा और आखरी नाम आता है नीरज बवाना का जैसे आज लौरेंस बिश्णोई का नाम दुनिया जानती है उसी तरह एक वक्त दिल्ली में नीरज बवाना का नाम मशूर था नीरज बवाना दिल्ली के बवाना गाउं का रहने वाला है उसका असली नाम नीरज सहरावत है फिलहाल नीरज बवाना दिल्ली के तीहाड जेल में बंद है और वहीं से अपना क्राइम नेटवर्क संभालता है नमस्कार मैं हूँ मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योज़ 24